इंग्लेंड में पर्माणू निशस्त्रीकरण के पक्ष में अभियान एक केस स्टडी जापान की तरह इंग्लेंड में भी पर्माणू हथियारों पर प्रतिबन लगाने के लिए व्यापक अभियान चला परमाणू हत्यार विरोधी अभियान ने लगातार यह मांग उठाई कि इंग्लेंड को परमाणू हत्यारों के उत्पादन से लेकर किसी भी तरह के प्रयोग से पूरी तरह से दूर रहना चाहिए अभियान ने यह मांग भी कि कि इंग्लैन को इस तरह के परमाडू हत्यारों पर प्रतिबन लगाना चाहिए। इस अभियान से जुड़े हजारों कारिकरताओं ने लंदन से वर्कशार तक एल्डर मास्टन यात्रा निकाली। इल्डर मास्टन वक्रशायर में इंग्लैन का परमाडू प्रतिष्ठान था। इल्डर मास्टन यात्राएं 60 के दशक के शुरुवाती वर्षों में लगातार जारी रही। प्रसिद्ध दाशनिक बर्टेन रसेल ने अपने पत से इस्तिफा दे दिया और कमेटी ओफ हंड्रेट का गठन किया। इस समूव ने इंग्लैन के परमाडू प्रतिष्ठानों के सामने लगातार धरने देने का काम शुरू किया। रसेल ने कहा कि धरने पर बैटना इसले जरूरी हो गया था क्योंकि इंग्लैन के समाचार पत्र परमाडू हर्थियार विरोधी अभियान के प्रति उदासीन हो गया थे। शीग रही बड़ी संख्या में लोगों ने कमेटी ओफ हंडरिट की सदसिता ग्रहन की और लोग लगातार प्रतिष्ठानों के सामने धरने पर बैटने लगे। 89 वर्ष की उम्र में गिरफतार कर लिया गया जिसके चलते यह आंदोलन थोड़ा ठंडा पड़ गया क्योंकि कमेटी ओफ हंडरिट के धाचे का कोई पदानुक्रम नहीं था और ना ही इसकी सदसिता आपचारिक थी। अमेरिका में परमाणू हत्यारों को रोकने के लिए शांतियांदोलन एक केस स्टडी। जापान और इंग्लेंड की तरह अमेरिका में 1960 के दशक में परमाणू हत्यारों को रोकने के पक्ष में एक महत्पूर्ण शांतियांदोलन किया गया। 1961 में जिस समय शीत युद्ध अपने शिखर पर था उस समय अमेरिके महलाओं ने शांति के लिए हड़ताल नामक अभियान के तहत अमेरिका के 60 शेहरों में यात्राएं निकाली। इन यात्राओं में 50,000 से अधिक महिलाओं ने भाग लिया तथा परमाणू हत्यार रही दुन्या बनाने और शीत युद्ध को खत्म करने के लिए व्रिहत प्रदर्शन किया। या अमेरिका के परमाणू हत्यारों के खिलाफ होने वाला सबसे बड़ा राजनेतिक प्रदर्शन था। प्रदर्शक से लेकर शीत युद्ध के अंत तक अमेरिका में परमाणू अस्त्रों को रूखने तथा परमाणू निश्वस्त्री करन के लिए शांती आंदोलन काफी उल्लेखनी ढंग से चला तथा उसमें कुछ उपलब्दियां भी प्राप्त कि अन्य देशों में शांत पर प्रतिबंद का समर्थन किया तथा हर तरह के हत्यारों की दोड़ को रोकने पर जोड़ दिया शीत युद्ध के बाद यह अंदोलन अमेरिका दोरा इराग पर किये गये आकरमन को रुखवाने वह सीमित करने में काफी सक्रिय रहे बाद में कई अंतराश्टी जगड़ खास तोर पर मध्य पूर्व युद्ध, मिस्र, लीबिया तता सीरिया जैसे देशों के गुरु युद्धों को रुखवाने के लिए यह अंदोलन शांती के प्रयास कर रहे हैं युरोप के विभिने देशों में सक्रिय ग्रीन पार्टी, कैनेडिया शांती सम्मेलन, जर्मनी शांती अभियान जैसे अनेक संगठन शांती अंदोलन को बढ़ाने तता युद्धों को रुखवाने के लिए काफी सक्रियता से कारे कर रहे हैं